नए साल में चूड़ी बेचने लगी है भोजपुरी की खूबसूरत हीरोइन गुंजन पंत, जानिए क्यों। कोविड के तीसरे लहर के बीच यूपी में चूड़ी बेच रही है भोजपुरी अभिनेत्री गुंजन पंत। अपनी खूबसूरत अदाओं से मदहोश करने वाली भोजपुरी की एंजल गर्ल गुंजन पंत की एक तस्वीर इन दिनों सोशल मीडिया पे खूब वायरल हो रही है। इस तस्वीर में गुंजन पंत चूड़ी बेचती नजर आ रही है। नए साल के आगमन और कोरोना के तीसरे लहर के बीच गुंजन पंत इस वायरल तस्वीर ने सबों को चौंका दिया है। कई लोग कहने लगे हैं कि आखिर ऐसे कौन सी नौबत आ गई कि गुंजन पंत को चूड़ी बेचनी पड़ रही है। दरअसल गुंजन पंत की यह तस्वीर 2022 की उनकी पहली फ़िल्म जननी तेरी कहानी की सेट से है, जिसमें वे दामिनी के किरदार में नजर आ रही है। यह एक महिला प्रधान फ़िल्म है और यह बेटी पढ़ाओ - बेटी बचाओ व लड़की हूँ लड़ सकती हूं जैसी मुहिम की वाहक साबित होने वाली है। फ़िल्म में केंद्रीय किरदार में गुंजन पंत हैं, जिसके कई शेड्स फ़िल्म में लोगों को देखने को मिलेंगे। गुंजन की फ़िल्म जननी तेरी कहानी की शूटिंग इन दिनों यूपी के भदोही में चल रही है, जहां से उनकी चूड़ी बेचने वाली तस्वीर वायरल हुई है। इस फ़िल्म में गुंजन पंत के साथ राज यादव, कुणाल सिंह, सुशील सिंह, अयाज खान और संजीव सोनी जैसे दिग्गज कलाकार नजर आने वाले हैं। फ़िल्म की कहानी बेहद खूबसूरत है। वहीं गुंजन पंत के पीआरओ संजय भूषण पटियाला ने बताया कि फ़िल्म जननी तेरी कहानी एक बेहतरीन मैसेज देने वाली फ़िल्म है। फ़िल्म में गुंजन का किरदार बेहद मजबूत है। वे इस मामले में खुद को खुशनसीब भी मानती है कि फ़िल्म से लेकर टीवी तक हर तरफ उनका किरदार स्ट्रांग होगा। उन्होंने बताया कि गुंजन की आने वाली फ़िल्म हिंदुस्तान मेरी जान, कवन कसूर, प्यार होता है दीवाना सनम, चल जी ले और बलम केसरिया हैं। इसके अलावा 2022 में वो काफ़ी बिजी रहने वाली हैं।